दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 2021 के नई TV series के बारे में जो लॉन्च की है Compaq ब्रांड ने। er series का नाम दिया है, क्या खास है सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में, कौन सा वेरिएंट है, क्या प्राइसिंग और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या ये हमें लेना चाहिए या नहीं, सब कुछ होगा धमाकेदार इस वीडियो में। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टंडा। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. दोस्तों यहाँ पे बात करें Compaq ब्रांड के er series के बारे में, तो यहाँ पे उन्होंने तीन वेरिएंट लॉन्च किए, जहाँ पे एक स्टार्ट होता है 32 से जाता है 43, उसके बाद है 50। यहाँ पे तीन वेरिएंट आपको देखने मिलेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है यहाँ पे tv की प्राइसिंग, वो मैं आपको स्टार्टिंग में बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक इंडियन कस्टमर के लिए tv में अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है उसकी प्राइसिंग, क्या वो अफोर्ड कर सकता है या नहीं। तो यहाँ पे इस tv की जो प्राइसिंग है आप देख सकते हो, 32 इंच जो एच डी रेडी tv उसकी प्राइसिंग चौदह हजार रुपए के आसपास है। जो 43 इंच की tv है, फुल एच डी वेरिएंट है, उसकी प्राइसिंग तकरीबन चौबीस हजार रुपए है। और उसके बाद जो 50 इंच का वेरिएंट है, जो 4K ultra HD का वेरिएंट है, वहां पे उसकी प्राइसिंग रखी गई है थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज। और ये प्राइसिंग देखने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे ऑलरेडी काफी ब्रांड्स थे जो इस प्राइस सेगमेंट में आपको टीवीज दे रहे थे और उस पर से कैंप Compaq एक और ब्रांड आ गया, तो कंफ्यूजन बहुत ही ज्यादा बढ़ गया। और यहाँ पे अब सवाल उठता है कि क्या स्पेसिफिकेशन और क्या हाईलाइट्स है, अब मैं आपको उसके बारे में बता देता हूं। बात करें यहाँ पे tv के डिस्प्ले एंड पैनल के बारे में, तो यहाँ पे आपको वीए पैनल दिया गया, एट बिट एफआरसी पैनल है, मतलब वहां आपको 1 मिलियन से भी ज्यादा कलर देखने को मिलेंगे। लेकिन वीए पैनल है तो, तो थोड़ा सा आपको व्यू एंगल्स में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। इसी के साथ ही बात करें बैकलाइटिंग सोर्स के बारे में, तो यहाँ पे कुछ नया नाम मार्केट में आपको सुनने मिलेगा जिसका नाम है ibd, जिसको बोलते हैं इंटेलिजेंट बैकलाइट डिमिंग। तो यहाँ पे आपको one two nine six, uh, dimming zone दिए गए, तो यहाँ पे ब्लैक्स का जो लेवल होगा काफी अच्छा देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो, जो व्हाइट्स का जो कलर होगा काफी आपको व्हाइट और ब्राइटर देखने को मिलेगा। ऐसा Compaq कहता है, कितना काम करेगा वो मैं आपको हैंड्स ऑन review करके ही बता सकता हूं। इसी के साथ ही बात करें रिफ्रेश रेट के बारे में, तो 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। एच डी आर टेन और एच एल जी के साथ आने वाली ये tv है। और जहां तक सवाल है tv के ब्राइटनेस निट्स और कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो यहाँ पे आपको 400 निट्स की ब्राइटनेस निट्स देखने मिलेगी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 50 इंच के वेरिएंट में। बाकी जो दो वेरिएंट है 43 और 32 में, उसकी वैल्यू अलग है और थोड़ी सी कम भी है, जो डिसअपॉइंटिंग लगती है मुझे। इसी के साथ ही बात करें कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो यहाँ पे आपको 4000 रेस टू वन का कॉन्ट्रास्ट स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो दिया गया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो भी 50 इंच के वेरिएंट में। बाकी जो दो वेरिएंट आते हैं उसमें कॉन्ट्रास्ट रेशियो कम है, वो भी एक डिसअपॉइंटिंग होगा यहाँ पे इस tv में। बात करें यहाँ पे tv के साउंड आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पे आपको 24 वॉट का साउंड आउटपुट दिया गया है, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि यहाँ पे आपको 32 इंच से लेके 50 इंच के सभी वेरिएंट में आपको 24 वॉट का साउंड आउटपुट दिया गया है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट आपको मिलेगा।
अब बात कर लें यहाँ पे tv के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो ये tv आती है एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ 9.0 वाला वर्जन दिया गया है। और जहां तक सवाल है इसके इंटरनल स्टोरेज और रैम को लेके, तो यहाँ पे दो जीबी का रैम और सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 50 इंच के वेरिएंट में। जो 43 और 32 इंच का वेरिएंट है वहां पे आपको थोड़ी सी कटौती की गई है, जहां पे आपको एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा और जो यूजेबल होगा वो तो और भी कम हो जाता है, वो जैसा हम सभी को पता है तो वो कहने की जरूरत नहीं है। और जो रैम है वन पॉइंट फाइव जीबी का देखने को मिलेगा। बात कर ले tv के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पे आपको 64 bit Cortex A fifty five processor दिया गया है। और जहां तक सवाल है जीपीयू का, तो जीपीयू भी आपको माली फोर सेवेंटी एम पी थ्री दिया गया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 50 इंच के वेरिएंट में, 43 और 32 में अलग अलग है, वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। बात कर ले यहाँ पे tv के कनेक्टिविटी और पोर्ट्स के बारे में, तो यहाँ पे आपको इस tv में तीन एच डी एम आई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाएंगे। ब्लूटूथ दिया गया है, डुअल बैंड वाईफाई दिया गया है, ऑडियो वीडियो का पोर्ट देखने मिल जाएगा, ऑप्टिकल आउटपुट इनपुट का पोर्ट देखने मिल जाएगा। तो ये सारे जितने भी रिक्वायर्ड पोर्ट होते हैं, साथ ही साथ थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो पोर्ट्स के मामले में कोई भी कटौती नहीं की गई है। एक पॉइंट है जो मैं आपको आगे बताता हूं। इसी के साथ ही साथ बात कर लें यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, तो जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के पॉपुलर ऐप्स है आपको इस tv में प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे बिल्ट इन क्रोमकास्ट भी दिया गया है। और बात करें यहाँ पे tv के रिमोट के बारे में, तो यहाँ पे आपको एक मिनिमलिस्टिक डिजाइन वाला रिमोट देखने मिल जाएगा जो वॉइस एनेबल्ड फीचर के साथ आता है और गूगल असिस्टेंट का डेडिकेटेड कीज भी देखने मिल जाएगा। हॉट कीज दिए गए सिर्फ नेटफ्लिक्स और यूट्यूब के, बाकी हॉट कीज आपको देखने को नहीं मिलने वाले इस tv इस रिमोट में। और बात कर लें यहाँ पे tv के डिजाइन के बारे में, तो यहाँ पे बेजललेस डिजाइन तो नहीं दी गई है। यहाँ पे आपको थिन बेजल देखने को मिल जाएंगे tv के साइड साइड में। और जो, जो टेबल टॉप स्टैंड है वो भी थोड़ा सा फैंसी नाम दिया गया, मुझे याद भी नहीं है, पी करे कुछ पी से कुछ स्टार्ट होता है। और उसका जो आ, आ, टेबल टॉप स्टैंड है वो भी थोड़ा सा डिफरेंट एंगल का है। तो ये सारे डिटेल्स हो गए ऑन पेपर जो Compaq ने अनाउंस किए हैं और जो लॉन्च हो चुकी है इंडियन मार्केट में। और यहाँ पे कुछ हाइलाइट्स के बारे में बात करें जो आपको सिर्फ और सिर्फ Compaq की tv में देखने मिलेगा स्पेसिफिक टू er series में। आ, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक्सपीरियंस स्टेबलाइजेशन इंजन के बारे में। ये टेक्नोलॉजी Compaq की बनी बनाई टेक्नोलॉजी है और ये काम करती है मोशन फ्लो और ये जो आपका जो स्क्रीन में जो ब्लरनेस होती है, जब कोई भी एक्शन या फिर फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट्स का आप सीन देख रहे हो उस समय स्क्रीन ब्लर नहीं होगा, ऐसा काम करती है ये टेक्नोलॉजी। ये खास एक लेके आया है Compaq। दूसरी हाईलाइट होगी इस tv की कि यहाँ पे आपको ibd, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया कि इंटेलिजेंट बैकलाइट डिमिंग दी गई है, one two nine six dimming zone दिए गए, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पे आपको इतने सारे डिमिंग जोन्स देखने को मिल रहे हैं, मतलब ब्लैक्स और व्हाइट्स का जो लेवल होगा बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाला है। और एक और हाईलाइट होगी इस tv की, यहाँ पे आपको मीमी साउंड पर्सनलाइजेशन का एक टेक्नोलॉजी दिया गया है। ये सुनने में थोड़ा सा मतलब डिफरेंट लग रहा है और कुछ हटके भी लग रहा है, लेकिन अब ये मार्केटिंग गिमिक है या फिर सच में काम करता है जैसा वो कह रहे हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि काम किस ढंग से करने वाला है। ये बेसिकली आपके जो कान है उसको डैमेज नहीं करेगा। जब हम लोग tv देखते हैं, ऑडियो अगर ज़्यादा कर दे तो शायद आपके कान पे प्रेशर पड़ता है, तो उसको वो कंट्रोल करेगा और साथ ही साथ जिसकी हियरिंग कैपेसिटी जितनी होगी उस ढंग से वो ऑटो एडजस्ट करेगा। तो ये टेक्नोलॉजी Compaq ने लेके आया है, कितने ढंग से काम करेगी, कितना अच्छा, ये मैं आपको हैंड्स ऑन review करके ही बता सकता हूँ। तो उस review के लिए तो ज़रूर वेट करना। और यहाँ पे बात कर ले कुछ कॉन्स के बारे में, तो यहाँ पे कॉन्स तो मुझे बहुत ही ज़्यादा लगे। सबसे मेजर कॉन्स है यहाँ पे कि इस प्राइस सेगमेंट में जिसमें आप tv दे रहे हो उसमें आपको डॉल्बी विजन भी देते हैं ये प्राइस सेगमेंट, मतलब अदर ब्रांड्स। तो यहाँ पे एक माइनस पॉइंट सीधा सीधा दिख रहा है, मतलब जो अंधा भी होगा उसको भी समझ में आएगा यहाँ पे डॉल्बी विजन नहीं दिया गया। साथ ही साथ यहाँ पे जो एच डी एम आई पोर्ट है आज के तारीख में जो भी मतलब टी सी एल ने रिसेंटली उनके सेस इवेंट में अनाउंस किया है कि वहाँ पे उनके जो भी एच डी एम आई पोर्ट होंगे 2.1 कंप्लाइंट होंगे, यहाँ पे आप एच डी एम आई 2.0 दे रहे हो, तो ये एक दूसरा नेगेटिव पॉइंट होगा। और एच डी एम आई पोर्ट से जुड़ा एक और पॉइंट होगा, खास करके यहाँ पे आपको ए आर सी या फिर ई ए आर सी पोर्ट का सपोर्टेड नहीं है, तो कोई भी आप होम थिएटर या साउंड बार कनेक्ट नहीं कर पाओगे। तो ये मतलब बहुत ही माइनस पॉइंट लगा मुझे कि यार मतलब इतना तो पोर्ट के ऊपर तो आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए था। और दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूँगा, अगर आप ये tv लेने का प्लान कर रहे हो तो क्या ये आपको लेना चाहिए या नहीं, मैं आपको अभी तो रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि मैंने पर्सनली tv देखी नहीं है। देखने के बाद मैं आपको एक जेन्युइनली बता सकता हूं कि आपको डिसीजन करना चाहिए या नहीं। फिर भी एक मेरे डिटेल review का वेट करना, अगर हमारे पास review यूनिट आता है तो आपके सामने, आपके सामने लाइव बताएंगे कि क्या कैसा परफॉर्म करता है। उसके लिए वेट कीजिए, उसके पहले आपका डिसीजन नहीं लीजिए और फिर भी फाइनल डिसीजन मैं आप पे छोड़ता हूं। इसी के साथ ही साथ आप मुझे बताइए कि आपका इस Compaq ब्रांड और Compaq की जो नई TV series है उसके बारे में क्या कहना है। कमेंट सेक्शन में लिखिए, सवाल जवाब उसमें आप पूछ सकते हो, आपको कमेंट में आपको रिप्लाई तो मिल ही जाएगा। साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहां पे भी आपके सारे सवालों के जवाब हम दे ही देते। तो बस इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया कि नहीं कीजिए, बेल आइकन दबाइए सारे नोटिफिकेशंस के लिए। और till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.